तो चलिए आज बात करते हैं conservative forces के बारे में। उनकी डेफिनेशन पढ़ने से पहले ये जो तीन डायग्राम आपको यहाँ नजर आ रहे हैं इनके बारे में हम बात करते हैं ताकि डेफिनेशन समझने में हमें इन तीनों डायग्राम्स की हेल्प से थोड़ी आसानी हो सके। देखिए, इन तीनों डायग्राम्स में आपको नजर आ रहा होगा कि एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है। यहां पर भी आपको वही चीज नजर आ रही है और यहां पर भी आपको वही चीज नजर आ रही है। मैं क्या करूंगा, मान लीजिए ए और बी के बीच की हाइट एच है, तो आप ये देखिए पहले केस में भी, दूसरे केस में भी और तीसरे केस में भी ये हाइट एक जैसी है। और मैंने करना क्या है, मान लो मैं किसी ऑब्जेक्ट को ए से लेकर के बी ले जाना चाहता हूं, यानी कि अगेंस्ट the gravitational forces मैं उस ऑब्जेक्ट को ए से उठा करके कहां रखना चाहता हूं, बी पर। आप जानते हैं अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ उठाऊंगा तो ग्रेविटी का फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स उसको कहां खींचेगा, नीचे। यानी कि मुझे मशक्कत करनी पड़ेगी, मुझे work करना पड़ेगा। क्या करने में, ए से बी तक ऑब्जेक्ट को लेकर जाने में। किसके against, against the gravitational forces. अब आप ध्यान ये दीजिए कि मेरे पास, आप ये देखिए, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट तो सेम हाइट पर हैं, चाहे वो रास्ता नंबर एक हो, चाहे वो रास्ता नंबर दो हो, चाहे वो रास्ता नंबर तीन हो। यानी कि यहां पर भी एच हाइट है, यहां पर भी ए और बी के बीच में एच हाइट है और यहां पर भी ए और बी के बीच में एच हाइट है। लेकिन तीनों केसेस में रास्ते अलग-अलग हैं। यहां पर बिल्कुल सीधा मैं उस ऑब्जेक्ट को उठा करके ले जा रहा हूं। यहां पर आप देखिए एक सीढ़ी नुमा रास्ता आपको नजर आ रहा है और यहां पर एक स्लोप वाला रास्ता है कि मैं ए से कुछ यूं चलूंगा और फिर बी पर यूं पहुंचूंगा। तो तीनों केसेस में सेम क्या है, सेम है इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच की हाइट, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी। और अलग क्या है तीनों में, तीनों में अलग है रास्ते का नेचर। यहां मैं बिल्कुल सीधा ऊपर उठा करके ले जा रहा हूं, यहां पर सीढ़ी नुमा रास्ते से लेकर के जा रहा हूं और यहां एक स्लोप वाले रास्ते से ऑब्जेक्ट को ऊपर उठा करके ले जा रहा हूं। आप ये जानते हैं कि तीनों केसेस में अगर मैं ऑब्जेक्ट को ए से बी लेकर के जाना चाहूंगा तो मुझे gravitational forces के अगेंस्ट क्या करना पड़ेगा, work करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर ये आपके द्वारा किया गया work सिर्फ इस चीज पे डिपेंड करे कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच की हाइट कितनी है और इस चीज पर बिल्कुल भी डिपेंड ना करे कि इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन तक पहुंचाने के लिए रास्ता कौन सा अपनाया गया है, तो ऐसे फोर्सेस जिनके अगेंस्ट आप work कर रहे हैं उन फोर्सेस को कहा जाएगा conservative forces. यानी कि अब अगर मैं conservative forces की डेफिनेशन आपको समझाऊं तो मैं क्या कह सकता हूं कि उन सभी फोर्सेस को आप conservative forces बोल सकते हैं जिनके अगेंस्ट किया गया काम किस पे डिपेंड नहीं करता, पाथ फॉलोड पर डिपेंड नहीं करता, बल्कि सिर्फ इस चीज पे डिपेंड करता है कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच की जो हाइट है क्या वो सेम है। तो हर बार work डन भी कैसा आएगा, सेम आएगा। मेरा मतलब कहने का ये है कि अगर आप यहां देखें ए और बी के बीच में हाइट एच है, यहां पर भी हाइट एच है और यहां पर भी हाइट एच है, तो तीनों केसेस में हाइट सेम है। इसीलिए हम इस चीज को आगे मैथमेटिकली देखेंगे भी कि तीनों केसेस में जो work डन होगा वो कैसा होगा, वो बिल्कुल सेम होगा। यानी कि इस केस में भी आपको work डन वही करना पड़ेगा, इस केस में भी आपको work डन वही करना पड़ेगा और इस केस में भी आपको work डन वही करना पड़ेगा। और ये work डन आपको क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि आप चीज को उठा करके ले जा रहे हैं ऊपर और ग्रेविटेशनल फोर्स उस चीज को कहां खींचना चाह रहे हैं, नीचे। तो नेचुरली आपको क्या करना पड़ेगा, ग्रेविटेशनल फोर्सेस के अगेंस्ट work करना पड़ेगा। तो मैंने इस डेफिनेशन में यही लिखा है कि आपको जो work करना पड़ रहा है किसी भी फोर्स के अगेंस्ट, जैसे कि इन केसेस में आपको ग्रेविटेशनल फोर्सेस के अगेंस्ट work करना पड़ रहा है, तो यदि वो आपके द्वारा किया गया work इस चीज पर डिपेंड ना करे कि रास्ता सीधा है कि सीढ़ी नुमा है कि स्लोप वाला है, ठीक है, यानी कि रास्ते के नेचर पे work डन डिपेंड ना करे, सिर्फ इस चीज पे डिपेंड करे कि आपकी इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन हर रास्ते के लिए कैसी है, सेम है, तो उन फोर्सेस को ही कंजर्वेटिव कहा जाएगा जिनके अगेंस्ट किया गया work डन ऐसा बिहेव करता है, यानी कि रास्ते पर डिपेंड नहीं करता। तो आप यहां देख सकते हैं, a force is said to be conservative if the amount of work done in moving an object against that force. यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है, आपके द्वारा work डन किस फोर्स के अगेंस्ट किया जा रहा है उस फोर्स को conservative force कहा जाएगा, ठीक है। और कब कहा जाएगा, यदि आपके द्वारा किया गया work डन उस चीज से इंडिपेंडेंट हो कि आपने कौन सा रास्ता इनिशियल पोजीशन से लेकर के फाइनल पोजीशन के बीच में अपनाया है। यानी हम बोल सकते हैं कि जो work डन है किसके अगेंस्ट, conservative forces के अगेंस्ट, वो डिपेंड नहीं करता किस पर, पाथ फॉलोड जो आपने फॉलो किया है in going from the initial position to the final position.
और आप यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं कि तीनों ही केसेस में मुझे जो work करना पड़ेगा वो ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट करना पड़ेगा। और हम आगे इस चीज को प्रूव करेंगे कि तीनों ही केसेस में आपको सेम work करना पड़ेगा। यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स के अगेंस्ट किया गया work सच में रास्ते पर डिपेंड नहीं करता, चॉइस ऑफ पाथ पर डिपेंड नहीं करता। इसीलिए ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा है नेचर में, conservative है। तो सबसे पहला केस आप देखिए, जब मैं ए से लेकर के बी तक किसी ऑब्जेक्ट को एच हाइट के थ्रू बिल्कुल सीधा ऊपर उठा करके ले जा रहा हूँ अगेंस्ट दी ग्रेविटेशनल फोर्सेस। और आप जानते हैं कि मान लीजिए अगर मैं ए से लेकर के बी तक एक एम मास के ऑब्जेक्ट को उठा करके ले जाऊँ तो क्योंकि मुझे एच हाइट ट्रेवल करनी पड़ेगी, इसीलिए मेरे द्वारा किया गया work कितना होगा, m into G into H होगा। ये चीज हम पोटेंशियल energy के, अ, टॉपिक पे पढ़ चुके हैं। तो इसका मतलब है कि अगर आप एक ऑब्जेक्ट को बिल्कुल सीधा ए से बी उठा करके ले जाएँगे, जिसको हमने रास्ता नंबर वन बोला था, तो वहाँ पर आपको कितना work करना पड़ेगा, एम जी एच। तो अब हम देखते हैं दूसरा रास्ता। दूसरे रास्ते में आपको ध्यान होगा कि मैं ए से लेकर के बी को, सॉरी, ए से लेकर के बी तक ऑब्जेक्ट को लेकर के जा रहा था, लेकिन एक सीढ़ी नुमा रास्ता था। देखिए आप, पहले मैं ए से मान लीजिए एक्स गया, फिर एक्स से वाई गया, फिर वाई से जेड गया, फिर जेड से पी आया, फिर पी से क्यू गया, और फिर क्यू से मान लीजिए कहाँ पहुँचा मैं, बी पर। बस फर्क क्या है कि जैसे यहाँ पर भी ए और बी के बीच की हाइट एच थी, तो यहाँ पर भी ए और बी के बीच की हाइट कितनी है, एच है। सिर्फ अप्रोच जो हम ए से बी कर रहे हैं वो अलग है। यहाँ बिल्कुल सीधी थी, यहाँ पर कभी सीधी, कभी इस तरफ, कभी सीधी, कभी इस तरफ, कुछ इस तरह का रास्ता है। तो आप ऐसा सोचो कि जब आप ए से लेकर के एक्स ऊपर लेकर के जा रहे हो सेम एम मास के ऑब्जेक्ट को, तो आप ये देखिएगा, मान लीजिए ए से एक्स तक हाइट है एच वन, तो आज जैसे आप एच हाइट पे एम जी एच work करते थे तो एच वन हाइट पर कितना करेंगे, एम जी एच वन। तो आप ये देखिएगा ए से एक्स जो आपको work करना पड़ेगा वो होगा M G H one. Similarly आप ये देखिए वाई से जेड अगर आप चलेंगे तो मान लीजिए ये हाइट एच टू है तो यहाँ पर work करना पड़ेगा एम जी एच टू, और पी से क्यू तक मान लीजिए हाइट एच थ्री है तो वहाँ आपको work करना पड़ेगा एम जी एच थ्री। लेकिन एक्स से वाई, जेड से पी और क्यू से बी आपको कोई work करना नहीं पड़ेगा। इसका सीधा सा रीजन क्या है, देखिए जब आपने हाथ में अपने मान लीजिए एक एम मास का ऑब्जेक्ट उठा रखा है, तो जब आप एक्स से वाई जाएंगे तो आप समझ रहे हैं कि उस एम मास के ऑब्जेक्ट की डिस्प्लेसमेंट तो होगी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, यानी कि एक्स से लेकर के वाई तक, जबकि ग्रेविटी का फोर्स उस पर कहां लग रहा है, नीचे, और आप उस पर फोर्स कहां लगा रहे हैं, ऊपर। तो आप ये देखिए कि चाहे ग्रेविटी का फोर्स नीचे हो, चाहे आपके द्वारा होल्ड करके रखने के लिए लगाया गया फोर्स ऊपर की तरफ हो, डिस्प्लेसमेंट के साथ तो दोनों फोर्सेस के एंगल कितने बनते हैं, नब्बे नब्बे, और work डन कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि work डन क्या होता है, कोस 90 के अकॉर्डिंग जीरो हो जाता है। Force into displacement into cos theta, तो कोस 90 है, इसलिए आपका work डन कितना हो जाएगा, जीरो। सिमिलरली जेड से पी भी आप ये देखिए, आपकी डिस्प्लेसमेंट इधर है लेकिन फोर्स नीचे एक्ट कर रहा है। क्यू से बी आपकी डिस्प्लेसमेंट इधर है लेकिन फोर्स कहां एक्ट कर रहा है, नीचे। तो इसीलिए इन तीनों केसेस में आपके work डन हो जाएंगे जीरो। और अगर आप ए से बी तक पहुंचने में किया गया टोटल work जोड़ेंगे तो this work plus this work and so on, तो जब आप सभी वर्क्स को जोड़ देंगे तो आपके पास टोटल work आ जाएगा, एम जी यहां से कॉमन आ जाएगा और H one plus H two plus H three, और आप ये देख सकते हैं कि H one plus H two plus H three H के बराबर है, इसीलिए टोटल work आपको यहां कितना करना पड़ा, एम जी एच। तो आप ये देखिएगा, दो केसेस में आपने ये देख लिया कि सच में आप चाहे सीधा लेकर के जाएं ऑब्जेक्ट को, ठीक है, या तो आप सीधा लेकर के जाएं या आप सीढ़ी नुमा रास्ते से लेकर के जाएं, work आपको कैसा करना पड़ता है, सेम करना पड़ता है। यानी कि यहां पर भी और यहां पर भी जो work डन है वो सिर्फ इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच की हाइट पे डिपेंड करता है, और जब तक वो हाइट सेम है तो यहां पर भी वही work करना पड़ रहा है, यहां पर भी वही work करना पड़ रहा है, यानी कि work डन रास्ते पर डिपेंड नहीं कर रहा। आओ जरा तीसरा जो केस है वो भी हम एक बार कंसिडर कर लेते हैं। वैसे आप चाहें तो सिर्फ दो केसेस से भी आपका काम चल सकता है, लेकिन चलिए तीसरा केस भी हम कर लेते हैं। तो यहां पर आप देखिएगा, जो ए से लेकर के बी के बीच में एच हाइट है, वहां पर पहुंचने के लिए क्या किया गया है, पहले ए से सी लेकर के चला गया है ऑब्जेक्ट को, मान लीजिए ये वो ऑब्जेक्ट है, कोई बॉक्स है, कोई स्टोन है, ठीक है, और फिर सी से कहां चला गया है, बी तक चला गया है। तो आप अगर ध्यान से देखें, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये ऑब्जेक्ट जो आपके इस एसी लाइन के ऊपर रखा गया है, इसका मास एम है, तो इसका वेट कहां होगा, नीचे की तरफ होगा, कितना, mg। और अगर हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ ये वाला एंगल थीटा है तो आप जानते हैं कि ये एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा, इसीलिए mg का यहाँ वाला कंपोनेंट हो जाएगा एम जी कोस थीटा और यहाँ वाला कंपोनेंट हो जाएगा एम जी साइन थीटा। ये नॉर्मल रिएक्शन है, आप जानते हैं, और क्योंकि इस तरफ कोई भी मोशन नहीं हो रही है इसीलिए हम बोल सकते हैं कि आर किसके बराबर होगा, एम जी कोस थीटा के। लेकिन चलिए हम इसकी बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं इस डायरेक्शन की। तो देखो इस ऑब्जेक्ट पर नीचे की तरफ you force लग रहा है एम जी साइन थीटा, और अगर आप इस ऑब्जेक्ट को ऊपर की तरफ लेकर के जाना चाहेंगे तो आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, ये मैं आपको बात पहले बता चुका हूँ कि जितना फोर्स एक डायरेक्शन में लग रहा है उससे अपोजिट डायरेक्शन में भी आपको क्या करना पड़ेगा, उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा। ये बात हम पहले कर चुके हैं। तो क्योंकि नीचे की तरफ फोर्स यहाँ लग रहा है एम जी साइन थीटा, इसीलिए इस तरफ यानी कि आपको ए से सी की तरफ भी ऊपर कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, एम जी साइन थीटा। और डिस्प्लेसमेंट भी कहां हो रही है ऑब्जेक्ट की, ए से सी, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया, जीरो। इसीलिए आप सिंपली फोर्स को डिस्प्लेसमेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो फोर्स कितना हो गया ऊपर की तरफ, एम जी साइन थीटा, और डिस्प्लेसमेंट आपकी कितनी हो गई, ए से लेकर के सी तक, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। कोस यहां पर जीरो रहेगा क्योंकि जिस तरफ फोर्स लग रहा है उसी तरफ कौन हो रही है, डिस्प्लेसमेंट। तो आप अगर ध्यान से देखें ए, डी और सी, ये जो एक ट्रायंगल बन रही है, इसमें अगर हम साइन थीटा की वैल्यू निकालना चाहें तो वो आ जाएगी C D by A C. C D आपका यहां से लेकर के यहां तक है यानी कि एच हाइट है, और ए से लेकर के सी तक आपका हाइपोटेनस है, तो इंटू ए सी है ही, तो ए सी से ए सी कैंसिल हो जाएगा और सी डी की वैल्यू जब आप एच पुट करेंगे तो आपको work डन ए से लेकर के सी तक का कितना मिलेगा, एम जी एच। और ये आप जानते हैं कि सी से भी आपको जीरो work करना पड़ेगा क्योंकि डिस्प्लेसमेंट इस तरफ है, फोर्स नीचे लग रहा है, एंगल 90 है, तो कोई work नहीं करना पड़ेगा। तो ए से सी गए, सी से बी गए, तो टोटल work डन ए से बी पहुँचने में कितना work करना पड़ा, तो दोनों को आप जोड़ दीजिए, सो आपको यहां पर भी work कितना करना पड़ा, एम जी एच। तो तीनों केसेस में आप अगर ध्यान से देखें आपको क्या करना पड़ा है, एक एम मास के ऑब्जेक्ट को एच हाइट तक उठाने के लिए तीनों केसेस में ही आपको सेम work करना पड़ा है, भले ही उस एच हाइट से उठाने के लिए तीनों केसेस में आपने रास्ते कैसे लिए हैं, अलग-अलग लिए हैं। तो एक बार फिर से आप देखिएगा ध्यान से कि आप चाहे बिल्कुल सीधा रास्ता लें या कोई सीढ़ीनुमा रास्ता लें या कोई स्लोप वाला रास्ता लें, तीनों रास्तों पर अगर आप सेम हाइट के थ्रू ऑब्जेक्ट को उठाना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपको तीनों केसेस में gravitational forces के अगेंस्ट सेम work करना पड़ा है, यानी कि रास्ता अलग-अलग होने का work डन की वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसीलिए हम क्या बोल सकते हैं कि इन तीनों केसेस से हम एनालाइज कर सकते हैं कि अगर आपको gravitational forces के अगेंस्ट work करना है तो वो work इस चीज पर डिपेंड नहीं करता कि इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन तक लेकर जाने के लिए आपको कौन सा रास्ता जो है वो चुनना है। रास्ते के चुनाव पर डिपेंड नहीं करता work डन। तो इसीलिए हम क्या कहेंगे कि gravitational forces कैसे हैं, conservative है। हमेशा ध्यान ये रखिएगा कि जिस फोर्स के अगेंस्ट आप work कर रहे हैं उस फोर्स को conservative कहा जाएगा। इसीलिए इन तीनों केसेस में ग्रेविटेशनल फोर्स को conservative कहा गया है, क्योंकि आप gravitational forces के अगेंस्ट क्या कर रहे थे, work कर रहे थे। तो लास्ट में मैं एक बार समराइज कर दूँ, ऐसे सभी फोर्सेस जिनके अगेंस्ट किया गया work इस चीज पर डिपेंड नहीं करता कि आप रास्ता कौन सा फॉलो कर रहे हैं, बल्कि सिर्फ इस चीज पर डिपेंड करता है कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच की हाइट सेम है या नहीं है। तो ऐसे सभी फोर्सेस को कहा जाता है conservative force. और क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ भी सेम काम है कि उसके अगेंस्ट किया गया work सिर्फ आप ये देखिएगा कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन के बीच की हाइट पर डिपेंड करता है, वहाँ पर इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन तक पहुँचने के लिए रास्ता कौन सा अपनाया है इस चीज पर डिपेंड नहीं करता। इसीलिए gravitational forces हमारे कैसे हैं, conservative forces हैं।